नमस्कार, A to Z dishes उशा कोरजानी में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने जा रहे हूं लच्छा मट रही बहुत ही मज़ेदार, एकदम क्रिस्पी, एकदम बढ़िया खस्ता बनती है और आप देखी सकते हैं इसका शेप भी काफी अलग है और दिखने में ऐसा लगता है कि कैसे बना होगा, काफी मुश्किल होगा पर ऐसा नहीं है बहुत ही आसान है और यह चाय के साथ या फिर ऐसे ही खाने में इतनी बढ़िया लगती है बच्चों से लेकर बड़ोता को पसंद आएंगी और इसके खास बात यह कि एक बार बना कर आफ काफी दिनों तक इसे डबे में बरकर रख सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो उसके लिए बड़ा सा बरतन ले ले और इसमें मैं डाल रही है दो कप मैदा इसी के साथ आदा कप सूजी डाल रही है इसके अंदर आप बारिक वाली भी डाल सकते हैं और मोटी भी आदी चमच काली मिर्ची पाउडर अजवाइन को इस तरह से मसल कर डालेंगे आदी चमच जितनी और इसी के साथ स्वाद अनुसा नमक या फिर एक चमच नमक और यहाँ पर मैंने तीन बड़े चमच गी गरम करने रख दिया है आप देख सकते हैं गरम हो चुक है तो गैस को मैंने बन कर लिया है अभी गी को हम डाल देंगे और अभी काफी गरम है तो क्या करेंगे या आटे को इस तरह से गी के उपर डालेंगे और अपने हाथों को संभालते हुए आपको इसे अच्छे से मिलाना है त्यान रखेगा गी काफी गरम गरम ही आपने डाला है तो हाथों में क्या काफी पर थोड़ा बहुत लग जाता है तो इस तरह से पहले हलकी हलकी हाथ से मिला है फिर ये बहुत ही जल्दी थंडा हो जाता है तो इस तरह से अच्छे से अभी आपको इसे मिलाना है मोहिन अच्छा होना चाहिए देखिए अच्छे से यह बंद रहा है उसके बाद यहाँ पर मैं अपने आप टोड़ रही हूँ तो यह तूट पी रहा है तो इस तरह से यह होना चाहिए देखिए अब इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गुनेंगे तो यहाँ पर मैंने एक कब पानी लिया है तो थोड़ा-थोड़ा करके डालना और आटा गुनना है आटा जो है एकदम सक्त भी नहीं होना चाहिए और एकदम नरम भी नहीं मैं आपको बता दियू कि किस तरह से होना चाहिए एकदम जादा सक्त भी नहीं रखेगा और एकदम जादा नरम भी मेडियम आटा कून कर ही मे तैयार करना है तो आपको देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा करकर पानी ảमी डाला है तो आपको देख आतरी यूँ याटए को जाद में तो वी थोड़ा साट के सब्परे में सिर्फ आपको यी मठ्री बनाने में आटे का ही ध्यान रखना है तो यहां पर आप देख सकते हैं आटा गूंद कर मैंने तयार कर लिया आप इसे ढखकर हम 10-15 मिन्ट तक रख देंगे तो यहां पर 10-15 मिन्ट हो चुके हैं तो अब यह डखकन को हटा लेंगे हलका सा तेल लगा कर इसे हम इस तरह से चिकना कर लेंगे बहुत ही आसान है दिखने में ऐसा लग रहा है कि इसका शेप कैसे बनेगा काफी मुश्किल होगा पर ऐसा कुछ भी नहीं है एक बार मसल लेके बाद इसमें से हम बड़ी सी लोई निकाल लेंगे इस तरह से और इसे दोनों हाथ के बीच में मसल लेंगे फिर चकले पर लेकर इसे हमें बेलना है तो अब ये एकदम जैसे हम बड़ी सी रोटी बनाते हैं वैसे बेल देना है नाई जादा ये मोटी होनी चाहिए और नाई जादा एकदम ये पतली होनी चाहिए इस तरह से उठाते जाए और इसे इस तरह से बेलते जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैं उठाती जा रही हूँ और इसके किनारों कर अच्छे से बेलन लगा कर इसे बेलना है तो देखें ये ज्यादा रोटी मोटी भी नहीं है और ज्यादा पतली भी नहीं है तो इस तरह से होनी चाहिए मीडियम रोटी तो अब हम इसके जो किनारे हैं वो हमें निकाल लेना है और एक स्क्वेर शेप इसका बना लेना है तो देखे किनारे मैंने पूरे निकाल लिया है、 अब ये knife की मदद से इसकी पतली पतली पतिया हमें काटनी है, देखे एकदम पतली पतली काटियागा तो देखे बिल्कुल थोड़ी थोड़ी जगा पर आपको ये जाकु को लगाना हूं और इसे पूरा पूरी line कर देनिए पूरे स्क्वेर में आपको इसी तरह से कर लेना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह मैंने पूरे स्क्वेर में कर लिया है, देखे इस तरह से होनी चाहिए, छोटी-छोटी, अब यह तीन पट्टियों को हम उठाएंगे, तीन या चार को उठा ले आप, थोड़ा सा लपेटने के बाद इसे पूरा गोल गुमा लेंगे, तो आप देख सकते हैं, गोल गुमाने के बाद यह जो किनारा है उसे बीच में इस तरह से दबा लेंगे, देखे कितनी आसान है, बहुत ही आसान, काफी मज़ा भी आता है इसे बनाने में, और खाने में भी काफी बढ़िया, दिखने में भी मज़ेदार, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी तरह से हम यह तीन या चार पटियां उठाएं, और इस तरह से पूरा उपोजिट डाइरेक्शन में से लपेट कर, तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, क्योंकि निकालने के बाद यह गरम होती है, तो यह और भी अंदर इसके प्रोसेस कुकिंग की शुरूई होती है, तो थोड़ा सा कलर आ जाए, तो आप इसे निकाल लें, तो इसी तरह से हम जो हमारी दूसरी हमने तैयार की हम इसे भी डाल देंगे, आपने देखा है कितनी आसान है, सिर्फ आपको आटे गूनने में ही ध्यान रखना है, इसे डालने के बाद एक से आती सेकेंड तम नहीं चुएंगे, उसके बाद ही हम इसे पलटते जाएंगे, और दीमियाश से मद्यमाश के बीच में इसे हम तल लेंगे, एकदम इसका थोड़ा सा कलर जेंज हो जाए, थोड़ी सी कुरकुरी हो जाए, तो आप देख सकते हैं, इसी तरह से मैंने ये सारी लच्छा मठरी बना कर तयार कर लिए, देखे कितनी बढ़िया लग रही है, आप इसे डबे में बरकर काफी दिनों तक चला सकते हैं, पर इतनी स्वादिस्ट है न, आप इसे चाई के साथ ले सकते हैं, कौफी के साथ, और आप मैं आपको दिखा देती हूँ, देखे, कितनी बढ़िया है, कितनी खसता है, तो बच्चों से लेकर बढ़ता को ये पसंद आएगी, तो इसे बनाए, और मज़े कमें सेक्शन बताए कि आपको ये कैसी लगी है मेरी रेसिपी, अच्छी लगी है तो वीडियो को ज पस्क्राइब करना बिलकुल ना बुले, थैंक यू फोर वाचिंग